जब समय सिमित हो तो यह तैय करना बहुत महत्पुम्र हो जाता है कि हमारी दिशा क्या हो दी हमारी कारेशेली क्या हो आज चुनोती यह नहीं है कि आप इतने एफिशन्ट है बल्कि चुनोती यह तैय करने में है कि जहां जो डेफिशन्सी है वो कैसे दूर होगी कवर्द अनकवर्ड प्रधान मंत्री नरेनर मोदी का ये संगल्प रोज नई सिद्धी हासिल कर रहा है इसी दिशा में वन्चित इलाकों तक आकाशवाणी की पहुँच लगातार बढ़ रही है देश के वो शेत्र जो अभी तक EIR FM कवरेश से वन्चित थे ऐसे 91 जगों को चिन्नित कर 100 वाट के FM स्टेशनों का शुभारंब हो रहा है AIR FM की नई पहल से 2 करोर लोगों को सीधे लाब होगा और कवरेश में 35,000 वर किलोमीटर की वृद्धी होगी लोगों तक सटीग सूचनाएं और स्वस्त मनुरजन की पहुँच बढ़ेगी आकानशे जिलेहूं या वामपंत उगरवाज से प्रभावित शित्र दूर सुदूर सीमा वर्ती शित्र हो या ऐसे इलाखे जहां अभी तक EIR FM स्टेशन नहीं था अब मिलेगा उन्हें भी अपना नया इस्टेशन जिससे इस्थानिया भाशाओं को और भी सम्रिध्धे मिलेगी वहीं लोग संस्कृति और लोग कलाओं का संदक्षन और सम्मर्धन होगा इन प्रयासों से सूचना क्रांथी के सदी में अपतै होगा सटीक और भरोसे मंद सूचनाओं से सुशासन और विकास का रास्ता रेडियो के ऐसा सरलमाद्यम है कि मैं दूर दूर तक पहुंच पहुंगा गरीब से गरीब घर तक पहुंच जाओंगा क्योंकि मेरा मेरी देश की ताकत गरीब की जोपड़ी में है मेरी देश की ताकत गाउं में है प्रिदेश की ताकत पिसानों में है, मैं आपी के भरोसे भारत आगे बढ़ेगा, यह भी इस्वास बेर्च करता हूँ, आपकी शक्ति में भरोसा है, इसलिए मुझे भारत के भविश में भरोसा है यह है अमरित काल का भारत, जहां संपर्क, संचार, सूचना का रोज नया विस्तार है, नए भारत के रंग, अब आपके शहर में नए रेडियो, AIR, FM के संग